हर दिन एक नई शुरुआत के साथ अपने मंजिल की तरफ एक नया कदम। जय Hind. Welcome to our YouTube channel teacher Allahabadi. आज हम लोग सीखने वाले हैं class six NCERT science chapter 3, जिसका नाम है fibre to fabric. Fibre to fabric का complete English to Hindi word meaning with full explanation. आज हम लोग सीखने वाले हैं टोटल 32 Wordmeaning. जिन्होंने फर्स्ट और सेकंड चैप्टर का Wordmeaning वॉच नहीं किया है, डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दिया जा रहा है, आप उसको भी वॉच कर सकते हैं, लिख सकते हैं और याद कर सकते हैं। चलिए क्लास को शुरू करते हैं। आज का हमारा पहला Wordmeaning है फाइबर। फाइबर को हिंदी में कहते हैं रेशा या तंतु, ठीक है। अगला वर्ड हमारा है फैब्रिक। फैब्रिक मीन्स होता है कपड़ा। हालांकि क्लॉथ मीन्स कपड़ा भी होता है, फैब्रिक मीन्स भी कपड़ा होता है। Next word is quiz. Quiz means होता है प्रश्नोत्तरी या प्रश्नोत्तरी परीक्षा, ठीक है। चैप्टर 3 में फर्स्ट वर्ड से लेकर लास्ट वर्ड तक पूरे पूरे चैप्टर का कंप्लीट Wordmeaning यहाँ पे है, ठीक है। तो आगे देखते हैं। तो क्विज मीन्स क्या होता है समझते हैं। जैसे मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस जो होते हैं जनरली उन्हीं को क्विज कहा जाता है। कई बार आप लोग क्लास में मैम या सर बोलते हैं चलिए आज आप लोग से क्विज वाला क्वेश्चन पूछते हैं, मतलब मल्टीपल चॉइस के क्वेश्चंस पूछते हैं। आगे देखते हैं, अगला है कंपटीशन। कंपटीशन मीन्स होता है प्रतियोगिता। आप सबको पता है प्रतियोगिता का ज़माना है, कंपटीशन का ज़माना है, इसलिए आप अभी से थोड़ा-थोड़ा मेहनत करते चलिए। अगला हमारा फिफ्थ वर्ड क्या है, सिंथेटिक। सिंथेटिक मीन्स क्या होता है भाई? सिंथेटिक मीन्स होता है कृत्रिम, ठीक है, आर्टिफिशियल या आप इसे मैन मेड भी कह सकते हैं। तो सिंथेटिक मीन्स क्या हो गया, कृत्रिम। अगला है शॉल। शॉल मीन्स सबको पता है, शॉल या इसे दुसाला भी कहते हैं, ठीक है। आजकल ठंड का माहौल है, ठीक है, ठंडी का महीना, सब लोग शॉल ओढ़ के बैठते हैं। आगे देखिए, अगला वर्ड है कर्टन। कर्टन मीन्स होता है पर्दा। पर्दे में रहने दो, पर्दा ना हटाओ। तो कर्टन मीन्स होता है पर्दा। अगला हमारा वर्ड क्या है देखते हैं, कॉटन। कॉटन मीन्स होता है रुई या कपास। कॉटन मीन्स होता है रुई या कपास। कपास के पेड़ आपने देखे ही होंगे, उसी में रुई उसी से बनता है। अगला वर्ड हमारा है table cloth. Table cloth means होता है मेज पोश। जैसे जो घरों में मेज के ऊपर कपड़े बिछाए जाते हैं, ठीक है, उसी को बोलते हैं टेबल क्लॉथ।
नेक्स्ट वर्ड इज डस्टर. देखिए डस्टर का हिंदी थोड़ा सा अजीब है। डस्टर की हिंदी होती है झाड़न। डस्टर की हिंदी होती है झाड़न। जैसे स्कूल्स वगैरह में डस्टर यूज होता है, ठीक है। जनरली डस्टर उसे कहते हैं जो कपड़े होते हैं उसे जो धूल मिट्टी साफ की जाती है उसे ही डस्टर कहा जाता है। नेक्स्ट वर्ड है हमारा gunny bag. Gunny bag means होता है बोरी। गनी बैग मीन्स होता है बोरी। G U double N Y B A G bag. Gunny bag means बोरी। अगला हमारा वर्ड है टेलरिंग शॉप, सिलाई की दुकान। टेलरिंग शॉप मीन्स सिलाई की दुकान। Next word is stitching. Stitching means सिलाई, स्टिचिंग। अगला वर्ड हमारा है यार्न या थ्रेड। यार्न और थ्रेड दोनों का मतलब क्या होता है? धागा या सूत, ठीक है। कुछ लोग सूत कहते हैं, कुछ लोग धागा कहते हैं। अगला वर्ड हमारा देखते हैं क्या है, लेबल्ड। लेबल्ड मीन्स होता है अंकित किया हुआ, अंकित किया हुआ। जैसे आप शॉपिंग मॉल्स वगैरह में जाते होंगे शॉपिंग करने के लिए, तो वहाँ पे जो कपड़ा होता है उस पर प्रिंट रेट वगैरह लिखा होता है, ठीक है, या कंपनी का लोगो बना होता है, उसे बोलते हैं लेबल्ड, मतलब वो छपा हुआ होता है, अंकित किया हुआ होता है, ठीक है। अगला वर्ड सीखते हैं। Next word 16, scratch. Scratch means होता है खरोंच। कहते हैं भाई नई नई गाड़ी निकाला था, आज ही एक ने टक्कर मार दी, स्क्रैच पड़ गया गाड़ी पे, तो स्क्रैच मीन्स होता है खरोंच। अगला वर्ड है स्प्लिट। स्प्लिट मीन्स होता है खंडित या विभाजित करना, मतलब ब्रेक डाउन, ठीक है, टूट जाना, स्प्लिट हो जाना। Next word is strand. Strand means तंतु भी होता है और किनारा भी होता है। Strand, S T R A N D. Next word है silk worm. Silk worm means होता है रेशम कीट, जिससे रेशम का उत्पादन होता है। अगला वर्ड सीखते हैं क्या है, म्यूजियम। म्यूजियम मीन्स होता है संग्रहालय। आई होप शायद आप कभी म्यूजियम घूमने गए होंगे। म्यूजियम में पुराने ज़माने की चीज़ें रखी होती हैं या जो बहुत महान हुए हमारे देश के, ठीक है, उनसे संबंधित चीज़ों को भी कलेक्ट करके वहाँ पे रखा जाता है। जैसे हमारे शहर इलाहाबाद में आप आएंगे तो यहाँ पे इलाहाबाद म्यूजियम है, उसमें महात्मा गांधी से संबंधित, चंद्रशेखर आज़ाद से संबंधित बहुत सारी चीज़ें रखी गई हैं और पुराने ज़माने से भी संबंधित, इतिहास से संबंधित चीज़ें भी रखी गई हैं। आप यहाँ पे विजिट कर सकते हैं। आगे देखते हैं वॉरियर्स। वॉरियर्स मीन्स होता है योद्धा, ठीक है। नेक्स्ट वर्ड है ऑयल लैंप, तेल का दिया। ऑयल लैंप इस तेल का दिया। आपने तेल के दिए देखे होंगे, घरों में होता है, हालांकि आजकल कम हो गया है, बाकी कुछ साल पहले इसका बहुत ज़्यादा प्रचलन हुआ करता था। अभी तो लाइट वगैरह आ गया है, पुराने ज़माने में तो बहुत चलता था, केरोसिन से चलाई जाती थी, ठीक है। आगे देखते हैं गिनिंग। अब इसको आराम से थोड़ा समझ लेते हैं रुक करके।
गिनिंग क्या होता है? देखिए गिनिंग को हिंदी में बोलते हैं ओटाई। गिनिंग मीन्स होता है हिंदी में ओटाई। Separation of fibres from the seed. जैसे जो कॉटन के बॉल होते हैं, ठीक है, कॉटन के बॉल होते हैं बच्चा, कॉटन के बॉल आपने देखी हो कि उसमें ब्लैक ब्लैक बीज भी होता है उसका, ठीक है, ब्लैक ब्लैक बीज होता है। इसी कॉटन के बॉल से कॉटन को अलग करने की प्रक्रिया को ही क्या कहते हैं? गिनिंग, ठीक है, separation of fibres from the seed. Next word देखते हैं स्पिनिंग। स्पिनिंग क्या है? कताई। गिनिंग क्या था? ओटाई। स्पिनिंग है कताई। कताई क्या होता है इसको भी समझते हैं। देखिए कताई क्या होता है, जब कॉटन बॉल से कॉटन को अलग कर लिया जाता है तो उससे धागे बनाए जाते हैं, ठीक है, तो उसी धागे की बनाने की प्रक्रिया को, प्रोसेस को ही कताई कहते हैं। तो पुराने ज़माने में चरखे वगैरह होते थे, ठीक है, पुराने ज़माने में क्या होते थे? चरखे होते थे, तो चरखे पे ही कताई की जाती थी, ठीक है, ऐसे चरखा होता था, इसी पे सूत काटा जाता, इसी पे कटाई कताई की जाती, ठीक, कटाई नहीं कताई, ठीक है, की जाती। इस प्रोसेस बोलते हैं स्पिनिंग, ठीक है, मतलब धागे को बनाने की प्रक्रिया। अगला वर्ड सीखते हैं। अगला वर्ड हमारा है हार्वेस्ट। हार्वेस्ट मीन्स होता है फसलों की कटाई। कई जगहों पे फसल भी लिखा गया होता है तो कोई दिक्कत नहीं है, फसलों की कटाई। Next word is fore finger. Fore finger means होता है तर्जनी अंगुली, मतलब इंडेक्स फिंगर, जो आपके थंब के बगल में जस्ट होती है उसे बोलते हैं फोर फिंगर या इंडेक्स फिंगर, तर्जनी अंगुली। अगला वर्ड हमारा है स्पिंडल। स्पिंडल मीन्स क्या होता है भाई? स्पिंडल मीन्स होता है तकला। टकला मत समझिएगा <laughs> ठीक है, तकला, तकला या धुरा भी कहते हैं। जैसे आप लोग गांव वगैरह में देखा होगा कुछ इस तरह से, हालांकि अब तो मशीन से काम होता है, बट आज भी गांव वगैरह में ऐसे बना होता है। मैं आपको बना कोशिश करता हूँ दिखाने की। ऐसे इसमें वन टू थ्री ऐसे होते हैं, ठीक है, और जो दादा लोग होते हैं वो धागे को ऐसे उसमें लपेट करके ऐसे ऐसे गोल गोल घुमाते हैं कुछ इस तरह से, ठीक है, फैन टाइप ऐसे गोल गोल घुमाते रहते हैं, उसमें धागा लिपटता रहता है, तो सही बोलते हैं स्पिंडल, ठीक है भाई। आगे देखते हैं। Next word is weaving knitting. Weaving या निटिंग मीन्स होता है बुनाई। हालांकि निटिंग वहाँ पे ज़्यादा वर्ड यूज होता है जहाँ पे जैसे कि मम्मी लोग स्वेटर नहीं बुनती हैं सलाई लेके, तो उसे बोलते हैं निटिंग। जैसे मैं कहूँ my mother is knitting sweater for me, मेरी मम्मी मेरे लिए स्वेटर बुन रही है। आगे देखते हैं, कुछ वर्ड्स और हैं देख लेते हैं।
अनरेवेल्ड, अनरेवेल्ड या अनरेवल मीन्स क्या होता है? सुलझाना। ठीक है, क्या होता है? सुलझाना। जैसे देखिए जिनके बड़े हेयर्स होते हैं, बाल होते हैं, उनके बाल कई बार उलझ जाते हैं, तो उनको क्या कहते हैं? सुलझाते हैं। कैसे सुलझाते हैं भाई? शैम्पू वैम्पू करते हैं, ऑयलिंग वगैरह करते हैं। ठीक है, तो अनरेवल मीन्स क्या होता है? सुलझाना। जैसे मान लो ऐसे भाई बहुत सारे धागे हैं, इसको सुलझाना पड़ेगा, तब धागे ऐसे ऐसे अलग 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 हो जाएंगे। ठीक है, नेक्स्ट वर्ड सीखते हैं करघा। अब करघा क्या है? लिखा गया है a device use to weave clothes. ठीक है, ऐसा मशीन, ऐसा उपकरण जिसका उपयोग कपड़े बनाने में किया जाता है, तो लूम मीन्स होता है करघा। पुराने ज़माने में लोग हाथों से कपड़े बनाते जिसके, जिसको कहते थे हथकरघा उद्योग। क्या बोलते थे? हथकरघा। लोग खुद ही कपड़े बना लेते थे। फिलहाल आजकल तो फैक्ट्रियों में कपड़े बनते हैं, वहाँ पे इलेक्ट्रॉनिक लूम्स होती हैं। ठीक है, मशीनें लगी होती हैं, लोग वहाँ पे काम करते हैं वर्कर्स, और कपड़े का निर्माण करते हैं। तो क्या है लूम? क्या है? It is a device use to weave the cloth. यह एक ऐसा उपकरण है जिसका उपयोग कपड़े बनाने के लिए किया जाता है। गुजरात और मुंबई में बहुत सारे फैक्ट्रियां आपको मिल जाएंगी कपड़े से संबंधित। तो सेशन के लास्ट में हम लोग पहुंच गए हैं, देखते हैं क्या है क्लॉथिंग मटेरियल्स। क्लॉथिंग मटेरियल्स होता है वस्त्र सामग्री। आज के सेशन का लास्ट वर्ड क्या है? फ्लैक्स। फ्लैक्स मीन्स होता है सन या पटसन। एक्चुअल बेटा सन या पटसन कुछ और नहीं, एक प्रकार का पौधा होता है। ठीक है, फ्लैक्स क्या है? एक प्रकार का पौधा होता है जिससे रेशे निकाले जाते हैं और उन रेशों से कपड़े बनाए जाते हैं। आई होप आपको समझ में आया होगा। और फर्स्ट और सेकंड चैप्टर का भी डिस्क्रिप्शन लिंक दे दिया जा रहा है, आप उसको Wordmeaning भी सीख ले सकते हैं। तो आप सभी का बहुत बहुत शुक्रिया। खुश रहिए, मुस्कुराते रहिए, अपने कर्म पथ पर आगे बढ़ते रहिए। जय हिंद, जय Bharat। Take care, bye bye.